क्या हो गर आपका पार्टनर बहुत खुबसुरत हो उसके साथ कुछ ऐसा हो जाए वो आप सोच भी नहीं सकते क्या फिर आप उसे एकसेप्ट कर पाओगे चलो मैं आज ऐसे ही एक प्यारी से कहानी सुनाने वाला हूँ आज की मूवी का नाम है Love Like The Falling Petals चलो आओ देखें कारनी में शुरुआत से क्या हुआ मूवी की शुरुआती एक छोटे से ट्रैजिटी से हुई हारूटो जो की एक प्रफेशनल फोटोग्राफर है ऐसा ही उसने मिसाकी को बताया था उसे मिसाकी की साथ अगले हफते गुमने जाना था यही पूछते पूछते उसने अपनी गर्दन घुमाई जिससे ये हुआ उसका कान कड़ किया था उस दिन वो बहुत रोई छे मैने पहले हारूटो उससे पहली बार मिला उससे अपने बालों को काटने के लिए सलून में जाना था उपर से उसे मिला एक फ्री कूपन उसी दिन पहली बार मिसाकी को देखकर उसके होश उड़ गए हरूटो को उसने कीवी एस्टाइल अच्छी लगी ये सुनते ही उसके फेस पर एक खुपसूरत सी स्माइल आ गई थी यही मुस्कुराट हरूटो के मन में बस गई इसके बाद हर माईने वो यही पर एक बार आता ऐसे करते करते उसे एक दिन पचा चला विसाकी सिंगल है ये सुनकर उसके खुशी का कोई ठीकाना नहीं था फाइनली इस दिन वो उसे बाहर जाने के लिए कहने वाला था एंड ये हो गया उसने कहा तुम मुझे माफ कर दो इसके लिए तुम जो कहोगे वो मैं करूगी बस मुझे माफ कर दो हरोडो रिपला में कहता है कुछ भी करूगी क्या तुम मेरे साथ चेरिप लोसम देखोगी ये सुनकर थोड़ी देर के लिए उसके मुझे कोई भी शब नहीं निकले यही से असली कहानी की शुरुआत होई विसागी न यही बात अपने भाई ठाकशी को बताई जिसे सुनकर वो काफे गुसा था उसी ये तक के दिया अगर मुझे हरू तो दिखा तो मैं उसका दूसरा भी कान काट डालूगा मैं आपको बता दू उन दोनों के पैरेंट्स बच्पन में ही गुजर गए थे तब से ही ताकशी मिसागी का ध्यान रखता बिल्कुल उसके मॉम डैट की तरह उसके गल्फिर्ण भी थी और यानो ये दोनों जल्दी ही शादी करने वाले है बाकी सब लोग उन दोनों की अगली मुलाकात को डेट ही समझ रहे थे वो कहती है ये कोई डेट नहीं जो मैंने किया उसका कंपनसेशन है सच में आगे देखो मिसा की काफी ज़्यादा हार्ड वर्किंग बूमन थी यही काम करते करते हारोटो ने उसे मैसेच किया उसने डेट को ट्यूजरी पोस्पॉन कर दिया वो उसे उस जगा फोटोस कीजने में असिस्ट करेगी यह बढ़कर हारोटो ने पहले माफी मांगी एक चीज़ के बारे में उसने जूट कहा ग्राजूशन के बाद वो टोकियो आया अपने सपने को पूरा करने के लिए जो कि था एक फोटोग्राफर बनना उसने अपनी पहली फोटो टोकियो टावर की खीची थी अपने डैट के दी हुए कैमेरा से यह तो सिरीव कहनी की बाद थी जब उसे स्टूडियो में इंटर्शिप मिली वहा का काम उसे बिलकुल भी नहीं होता इसलिए उसने एक साल के अंदरी जॉब को छोड़ दिया उस जगह उसे ऐसे लगता जैसे उसके अंदर कोई भी टालेंट नहीं है इसके बाद हरुटो ने कई सारे जॉब्स बदली जैसे हम बैटरीज बतलते हैं न वैसे जिस दिन उसकी मिसाकी से मुलाकात होई उस जोरान हरुटो के मुझ से कुछ शब्दी नहीं निकले मिसाकी के मुझ कराहट के सामने ट्यूजडी को वो दोनों चेरी ब्लोसम देखने आए उसे जानना था मिसाकी ने हेर ड्रेसरी बनना क्यों चुना पहले उसके बाल करली हुआ करते एक दिन उयोना उसे सलून लेकर गई हेर को स्ट्रेट करवाने वो उसे किसी मैजिक के तरह ही लगा वो खुद कोई बैचान नहीं पा रही थी सेम से वल मिसाकी ने उसे किया हरुटो ने उसे अपनी सारी सच्चाई बताई लोगों को उनके प्रफेशन से जज़ करती है तुमने कहा था फोटोगाफर बनना ही तुमारा ड्रीम है यह ऐसे कैसे तुम छोड़ सकते हो तुमें अपने सपनों के लिए लड़ना चाहिए उठाओ फिर से कैमेरा आखिर मैं उसे एक दम से रियलाइज हुआ शायद यह थोड़ा ज्यादा हो गया इसलिए ओ ऐसे ही जाने लगी हरुटो ने जोर से उसे रोकते हुए कहा मैं बदल कर दिखाऊंगा एक ऐसे परसंद में जो मिसा की को परसंद है वो अपने सपनों पर कभी भी give up नहीं करेगा इस दिन के बाद से हरुटो का कोई भी call या फिर message नहीं आया एक जगा मिसा की lunch कर रही थी उसने देखा cherry blossom की battles fall कर रहे हरुटो ने उसे call करके बताया उसने फिर से studio join कर लिया था वो ये बात उसे बताना चाहता था आखिर में उसने सोचा payment मिलने तक वो एक बात उसे नहीं बताएगा और आज उसे पेचेक मिल गया उसे मिसा की को डिनर पर लेकर जाना था उसने हां कहते ही आप देख सकते हो वो दोनों कितने खुश थे डिनर पर जाने से पहले है वो थोड़ा मेक ओवर कर रही थी हमने देखा उसके बाल थोड़े क्रेश से हो गए थे शायद जाद स्ट्रेस लेने के वज़े से उसने डिनर पर हरटो ने अपने मेंटोर कायो सुके की तस्वीर दिखाई जिनके साथ वो काम गरता इस पर वो पूरा बदल चुका था उसने बताया कैमेरा एक मैजिक टूल है जब वो जोटा था तब उसने पहली फोटो कीची उस दोरान उसे पता चला कैमेरा उन पलो को हमेशा के लिए कैद कर सकता है ये बाते आपको सुनी भी नहीं लग रही वो मिसागी जैसे ही बात कर रहा था हरोटो ने डरते हुए उसे गिफ्ट दिया पिंग कलर का सीजर केस वो कहता है आइ तिंग ये तुमारा फेवरेट कलर होगा क्योंकि तुमारी स्माइल बिल्कुर चेरी ब्लूम्स के फूल की चर्सी है हरोटो ने जो जोट बोला था वो एक तिनोस जोट को जरूर सच करके दिखाएगा उसे मिसागी से प्यार करने के बात ही रियलाइज हुआ कि वो अपने लाइफ के साथ क्या ही कर रहा उसे अपने करियर को सीरिसली लेना पड़ेगा वो जाता है विसा की उसके साथ रहे जब तक वो सक्सेस्फुल नहीं बन जाता तब तक इसका जवाब देने के लिए उसके पास कुछ भी शब नहीं थे सिवाए स्माइल के स्टिशन पे वो उसे कुछ कहना चाहते थी उससे पहले उसे अपनी लास्ट रेंड के लिए जल्दी से बागना पड़ा वो कहती है मुझे भी तुमसे प्यार करना है प्लीज मेरे वाइफरन बन जाओ घर पर जितनी वो खुश थी साथ साथ बागी की लोग भी उसके जितना ही खुश थे स्टूडियो में उयुकी ने उसे कहा मिस्टर सवाय जादा दर किसे की उपर भी चिलाते नहीं तुमारे अंदर वो फोटोग्राफर का उन्हें पोटिंशल लिखता है इसी वज़े से वो तुमें हर वक डाटते रहते इस रात वो मिसाकी के साथ क्लब में गया वो दुनों ऐसे ही हर दिन एक साथ कही न कही जाकर टाइम स्पेंड करते और एक दुसरी के साथ ऑनलाइन बाते करते इसले ही वो बहुत ज़्यादा करीब आ गया उन दुनों को एक दुसरी की पसंद बता चली और बहुत कुछ ऐसे ही एक दिन मिसाकी को फीवर हो गया था ये सुनकर हरुटो नकाम खतम करके तुरंट उससे मिलने निकल गया ये देख वो जल्दी से रूम को साफ करने लगी इसलिए कहते हैं रूम को साफ रखा करो घर पर पहुँश थे उन दोने हरुटो को पहचान लिया ये बता चलते तकाशी घुसा होकर ओर प्रोटेक्टिव बिहेव कर रहे थे उसकी छोटी बहन के लिए अयानों ने उसे मार मार कर शांत किया तकाशी कहता है बिल्कूल बाउंडरी में रहना नहीं तुम्हें दुमारा दूसरा कान भी काट डालूगा इसलिए उसे रूम के बाहर से ही बात करनी पड़ी उसे मिसागी को असलियत में देखना था पीना मेकप के उसने अपने हाथों से उसका मास निकाला और बस उसके मुँसे ये शब निकले तुम बहुत खुबसरत हो हारूटो उसे किस करने बरता तकाशी ने उसे उठा कर बाहर निकाल दिया रात को पदा नहीं कैसे अचानक मिसा के दर्थ से तडपने लगी हॉस्पिडल में डॉक्टर ने उनसे कहा उसे प्रोजिरोइट सिंड्रॉम है वो ठीक से तो नहीं बता सकते बिना उसके टेस्ट करे लेकिन उन्हें उसके अंदर शुरुवाती लक्षन दिख रहे हैं जैसे बालो का ग्रे होना और सड़न बोड़ी में पेन सीधे शब्दों में उसकी बोड़ी बाकी लोगों से ज़्यादा जल्दी एच करेगी शायद वो एक साल के अंदर बुड़ी औरत दीख सकती है ये सब टेस्ट के बाद ही उन्हें पता चलेगा ताकाशी मिसा की इन दोनों को मिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा था कि ऐसे भी बिमारी कोई एकसिस करती है इस रात उसे रात पर नीन नहीं आए इस फोटो को देखकर जिसमें एक लड़की छे मैने में पूरी बूरी हो गई थी अगले दिन मिसा के बिन अपने चिंदा करे कीमोनों पहन कर हरुटो के साथ फायरवक्स देखने चली गई बताओ उनकी वोरी किसमत फायरवक्स शुरू होने से पहले ही बारिश शुरू हो गई थी रात को वो कितना भी दिखाए कि वो खुश है लेकिन उसके मन में अभी भी वही बाते चल रही थी इसी दोरान हरुटो ने एकदम से उसे शादी के लिए पूछा मिसाके का कहना था उसे दुनिया में उससे भी अच्छी कई सारी लड़किया मिलेंगी वैसे भी उन्हें तीन मेंने ही हो चुकी है एक दूसरे को डेट करने में वो कहता है मुझे हमेशा तुम्हारे साथ ही रहना है सोचने के लिए तुम अपना टाइम लो वो और कुछ कहता उससे पहले ही उसने उसे किस कर लिया डॉक्टर ने उन्हें टेस्ट रिपोर्ट दिखाई है जिसमें ये साबित हो गया था उसे ये बिमारी है और वो जल्दे ही बुड़ी हो जाएगी अगली दिन उसने जाकर जॉब से रिजाइन कर दिया जो लोगों को गुपसुरत करती चे मैने बाद वो खुदी एक बुड़ी औरत बनने वाली है ऐसे उसने कहा इन सबी चीजों को रखने के वग वो इतनी जादा दुखी हो गई थी कि वो अपने आशे को रोक नहीं पाई अगले सुबा हरुडो के अपाटमेंट के पास मीसाकी बेटी होई थी उसका इंतजार करते हुए कैमेरा को देखकर उसे उसके साथ फोटोस खीजनी थी वो कहता है उसन मैंने जो तुमसे कहा शायद ये तुमारे लिए थोड़ा जल्दी हो गया मैं रोज बहुत मैंनत करूगा जब तक कि मैं एक प्रफेशनल फोटोग्राफर नहीं बन जाता मैं तुमारे लिए एक साल, दो साल, तीन साल जितना कहो उतने साल रुपने के लिए तयार हो रात को फिर वो दोनों इंटिमेट हुए विसा की सुभा गुड़बाई कहे कर उसे चली गए ये गुड़बाई उसके तरफ से आकरी वार था इसके बाद उसने हरुटो की मैसेज का रिपलाई नहीं दिया नहीं वो उससे मिली ताकाशी भी उसे कुछ भी ठीक से बता नहीं रहे थे उसने कहे दिया वो या आपर नहीं है विचारा कही देर तक उसे आवाज देता रहा वो एक बार फिर से आया उन फोटोस को देने जो उन दोना ने एक साथ कीची थी हरुटो को काम करते-करते विचाकी का कॉल आया उसके एक स्पोर्फरेंड ने राजू में एक सलुन ओपन किया वो उसके साथी रहे कर काम कर रही है उनका ब्रेकव होकर भी वो उससे ही प्यार करती है बिसा की नियामिया को उससे बात करवाई सिधे शब्दों में वो उसे भूल जानी के लिए कह रही थी ये सुन कर हरुटो ने ऐसी बाते की जो शायद उसे नहीं करने चाहिये थी स्टूडियो के अंदर सवाई ने भी उसे पहुत जादा डाटा वो काम के बीच में ही चला गया था इसलिए वो अपने प्राइवेट लाइफ को प्रोफिशन लाइफ में इन्वाल्व कर रहा था ये देखकर कायसुके ने उससे एक सवाल पूचा तुम अपने लाइफ में करना क्या चाहते हो? कौन सा फोटोग्राफर बनोगे तुम? विसाकी की हालत अब तक काफी बदल चुकी थी उसके सारे बाल तूट रहे ताकशी विसाकी को हर रोज अपने पीट पर एक नए थरीपे के लिए लेकर जाता बिन अपनी पैसों की चिंता करे एक दिनोंने पता चला वो डॉक्टर्स तो फ्रॉड थे उनकी आखरी उमिद भी कतम हो चुकी थी ताकशी ने रोते हुए उससे माफी मागी वो एक यूजलेस भाई है जो अपनी बहन की मदद भी नहीं कर सकता उसे सच में बहुत बुरा लग रहा था बचपन में भली वो बड़ा भाई था लेकिन रेस्टरॉण के बिजनिस में आने से पहले मिसाकी ने उसे सारी चीजों में मदद करी खाना बनाने से लेकर तो कस्टमर्स को समालने तक वो कहती है तु मेरे उपर पैसे मत खर्च करो वैसे भी मैं मर नहीं वाले हो ये सुनकर बाई के तोर पर किसी को भी बहुत बुरा लगता हरुटो यूकी की साथ बात कर रहा था सड़नली यूकी ने उसे किस किया क्योंकि वो भी उससे प्यार करती क्योस्चुके ने उसके फोटोस देखी उन फोटोस को देखकर ऐसा लग रहा था जैसे बेजान तस्वीर है उन्होंने उसे समझाया फोटोस कीचने के लिए टैलेंट और टेकनिक तो इंपोर्टन है ही मोस्ट इंपोर्टन थिंग है फोटोग्राफर का दिल ये सुन दे हरुटो यूकी के साथ फोटोस कीचने माउंटन्स पर गया रात को वो दोनों ऐसे ही बैठे थे वो कहती है मेरे पास बॉइफरेंड बनाने के लिए बिल्कुल भी टाइम नहीं तुम्हें पता है एक फोटोग्राफर का दिली सबसे ज़्यादा महत्वपून बुवी का निबाता है अगर वो ही तूड़ गया तो ये बिल्कुल भी ठीक नहीं जैसे उसके साथ हो रहा था वैसे अगली सुबह उसने मिसाकी का नंबर डिलिट कर दिया दूसरी अताकशी उसे लेकर जा रहा था बीच में उसकी तब्यत और ज़्यादा खराब हो गए उसे अब ठीक से चलना भी नहीं हो रहा था अयानों ने उसके लिए कुछ मल्टी विटामेंस और वागी की मेडिसिन्स लाई एक चीज शाद उसे नहीं कहनी चाहिए थी उसने इंडारेक्ली कहा वैसे भी तुमें इन सबी चीजों की जरुवत तो है ही नहीं इसके बारे में उसका इंटेजन सही था या फिर गलत यह तो मैं नहीं बता सकता उसकी वज़े से उन दोनों की वेडिंग्स भी पोस्ट पॉन कर दी ये सुनकर मिसा की सबी चीजों की कसुरवार खुद को ठहरा रही थे ताकशी के पास अब बिल्कुल भी पैसे नहीं बागी के एक्सपेंस इसको पे करने के लिए आयानों उसके पास आई और अपने एटियमों से दिया ये कहकर मैं भी तुम्हारी फैमिली हो इससे ले लो हॉस्पिडल से घर पर आने के वर्ग वो हरटो को देखकर बहुत ज़्यादा रो रहे थे उसका प्यार उसके सामने होकर भी वो नहीं जा सकती इस हालत में उसे जाने की हिम्मत नहीं थी बिसा की चाती थी आयानों अगली बार से उसके सामने नहीं आये क्यों? उसके हालत के वज़े से उसके सुन्दरता को देखकर उसे बुरा लगता कही ऐसा नहीं होना चाहिए कि वो उससे नफरत करने लगे वो आयानों को अपनी बड़ी बेहन मानती है इसलिए ये सुनकर उन दुनों की बीच की सारी दूरिया खतम हो गए थी अगली दिन डॉक्टर ने टाकाशी को कहा उसके पास अगली स्प्रिंग को देखने तक भी टाइम नहीं उसने ये बात अपने मन में दबा कर रखकर मिकासी को तवफा दिया एक पिंक लड़की हैट और उससे कहा इस डाइडिय में तुम अपनी विशिस को लिखो मैं उन सभी विशिस को पूरा करूगा उसकी दो इच्छा थी पहली इच्छा उसके सफ़रिंग को खतम कर देना जिसे वो पूरा नहीं कर सकता ताकशी ने उसकी दूसरी विश को देखते हुए हरुटो के पास गया और उसे सारी सब कुछ कहानी बताई जो अब तक हुई वो अभी भी उससे अपने दिल से बहुत प्यार करती है ताकशी ने अपने घुटने पर बैटकर उससे मदद मांगी हरुटो मिसाकी के दोर के पास खड़ा था वो कहता है तुम कैसे भी दिखो ये मैटर नहीं करता मैं फिर भी तुम से हमेशा प्यार करूगा तुम ही मेरे लाइफ का पहला प्यार हो मिसाकी वो विचारी ये सुनकर रो रही थी ये होने से वो कम से कम हसने तो लगी उससे पता चला वो अभी भी उससे प्यार करता है हरुटो ऐसे ही रोज रात को उसके दर्वाजे के सामने बैठ कर उससे बाते करता वो सच में खुश था कैसे एक छोटे से एक्सिडेंट की वज़े से वो मिसागी के साथ डेट पर जा पाया बहले ही वो दोने एक दुसरे को कम टाइम से जानते हो लेकिन हरोटो ने उसके साथ अपने पूरी खुशिया को शेर किया था उसने एक ऐसा वादा किया जो कभी बूरा नहीं हो सकता वो कहता है अगले साल हम फिर से चेरी ब्लॉसम देखने जाएंगे हम उस जगा और कई सारी नई मेमरीज बनाएंगे बहले ही उन दोनों की बीच एक दिवार हो लेकिन उनके प्यार के बीच कोई नहीं आ सकता चाहे ऐसे कितने भी दिवारे खड़ी हो जाए अगले मैंने हरोटो के किचीवे फोटोस डिस्प्ले होने वाले है मिसाकी को उस जगा किसी भी हालत में आना पड़े का उन फोटोस को देखने यही बात बताने के लिए वो आया था बहार स्नोफॉल शुरू हो गए तो मतलब है उसके पास छोड़ो मैं नहीं बता सकता ताकशी ने उसकी हिमत बढ़ाई एक्सिवीशन में जाने के लिए उस जगा वो दोनों जहाजहा मिले उन जगा की तस्वीरे थी ये दिखकर उसे सारी यादे फिर से याद आ रही थी उस जगा रहे कर उसे हारुटो से मिलना था दूसरे आहा वो मिसाकी के घर पर गया उसे मिलने वो तो पहले ही निकल चुकी है ये पता चलते ही वो तुरंट उसे दूड़ने गया हरुटो की बस एक कलती जिससे शायद वो जिन्दे की भर रिग्रेट करेगा रास्ते में उसने निसा की की मदलत की लेकिन वो उसे पैचान नहीं पाया नहीं उसने ये बताया कि वो कौन है उन दोनों की ये आखरी मुलाकात इसके बाद वो हमेशा के लिए चली गई फ्यूनरल के बाद अयानों ने उसे उसे वही सीजर के स्वापस दिया हरुटो ने जब उस हैट को देखा जो उस ओर लेड़ी ने पैना था तब उसे रियलाइज हुआ वो मिसा की थी उसके गर पर वो अपनी जान लेने वाला था उससे पहले उसे मिसा की का लेटर मिला उसने लिखा था शुक्रिया मुझे तुमारे एक्जिबिशन में बुलाने के लिए इस हालत में गर से बाहर निकलने में मुझे सच में डर लग रहा था लेकिन मैं तुमारे वज़े से बाहर निकल पाई तुमारे फोटोस सच में बहुत खुबसूरत थे ऐसा लग रहा था जैसे हम फिर से उस पल में है हरोटो मुझे माफ करना मुझे छोटी सी जिन्दगी मिली है मैं खुश हूँ कि तुम मुझ से प्यार करते हो अगर लाइफ में मुझे साथ कुछ हुआ तो तुम बिल्कुल भी फोटोस किजना बंद मत करना स्टूडियो में क्या सुगे ने उसे कहा जब मैं तुमारे फोटोस देखे न ऐसा लग रहा हता मानो उसमें फिर से जाना गई फाइनली तुम एक फोटोग्राफर बन गए सो इस कहानी में इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज एक लाइक, शेयर और सब्क्राइब करो तब तक के लिए मैं मिलता आपको अगली वीडियो में सो बाइबाइ